आरंपूरा त्रॉल जड़प एक्तिताम वजीर जड़प में छे मिलिटेंट हलाक हलाक हुए मिलिटेंटु में जाकिर मुसा का करीबी साथी भी शामिल एनकांटर के बाद फोर्सिज और मुजारीन के बीच जड़पे खालात को देखते हुए इंटरनेट खुदमात मौतल बारामला बानिहाल रेल सिर्विस भी एहतियाती तूर फर्बंद और उत्रा खंड दिल्दोज हादसे में ओड़ी के साथ मजदूर जामबाक तीन जख्मी जामबाक मजदूर को आज लाया जा रहा है ओड़ी आदाब नाजरीन आप देखने हैं गुलिस्तान नियूज अवितक का अर्दू खबरनामा लेकर मैं आपका मेजबा निगाओ हर कुछ है आपकी खदमत में हाजर पेशेंखकबरों की तफसील सबसे पहले जुनवी कश्मीर का रुक करते हैं जुनवी कश्मीर के आरमपुरा तराल में फोर्सिज और मिलिटन्टू के दरमयां जड़प में छे मिलिटन्ट खलाक हुए हैं पुलीस का कहिना है कि इलाके में मिलिटन्टू की माजूगी की एक मुस्दिका इतला मिलनी की बाद फोज पुलीस और सियार पिएफ ने दोरानी शबही महासरा के और आजल सुबा तलाशी कारवाई इस्चिरू की जिजिनाने एक रहाशी मकान में माजूद मिलिटन्टू न तालू अंसार गजवत अलहींद नामी मिलिटन तन्जीम सी बता जाता है अपली लाओ प्वाणी ने बता जाता है this operation is a clean operation because the force has got ample time to engage with the terrorist and there is no collateral damage. आरम पुरा तराल में फोर्स जोर मिलिटेंटू के दर्मियान हुई जड़फ में अंसार घजवत अलहिंद के छे मिलिटेंट खलाक होए हैं। जड़ी तफसिलात के लिए सीधा चलते हैं शबनम फायास के पास। शबनम में क्या कुछ ताज़ा तफसिलात हैं जिस तरह से छे मिलिटेंटू को खला किया गया है और एंकाउंटर के बाद किस तरह के खलात हैं वहाँ पर देखें आवंधी पुरा पूलीस जिस्ट्रिक के तहत ये इलाका आता है और तराल का आराम पूरा इसे कहा जाता है चक करेवा पर माजूद ये जो जड़ब हुई आज जिसमें छे असकरित पसंद जो है वो जामबा कोई हैं और इस दौरान जो जड़ब जिस तरह आप हुआमा के अपने सिरलों में देखा होगा कि जो दो पसकी इलाकू से अब लोगों की बड़ी तैदा जो है इस इलाकी की तरफ है जो और सोटी बोटी जो है जड़बे भी बराबर जारी है तहम जो एंकाउंटर हुआ इसमें छे असकरित पसंद जो अनसार गज़त अलहंद जो जाकिर मूसा का ग्रुप माना जाता है जो जिस ही है बदा ये भी जाता है कि इस इलाके में जो मेंट पसंदू या मिल्टेंट की होती है वो लगातार होती थी जिसके बीच आज जो ये और सब्सक्राइब शुरू हुआ इसके बाद ये दूनों अद तरफ से जो गोल्यों का दबाबर जड़ब शुरू हुई जिसमें फ पर देखा जा सकता है इस जोहिल काल्टर के बाद ये थे शबनम फाय चलिए शबनम आपका बहुत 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 शुक्री आए थे शबनम फाय जो तफसलात फराम करे थे जिस तरह से आरंपूरा तराल में फोज और मिलिटेंटू के दरम्यान हुई जड़प में छे मिलि जबके बटागुण तराल के नदीम एहमद के बतोर हुई है और मुजफर अहमद जो के बटागुण का भी रहने वाला है और डार्सुरा के फैसल जावेद अमलर तराल के फैसल जावेद के बतोर हुई है तरह से छे मकामी मिलिटेंटू को खला किया गया है अनसार गजव गजवत अलहिंद नामे मिलिटन तन्जीम से वाबस्ता छे मिलिटन्टों को हला किया गया है जब कि माना जाता है कि सालिह जो है जाकिर मुसा का जो करीबी साथियां और डिप्टे कमांडर गंसार गजवत अलहिंद के हैं उत्राखण में पस्या गिराने से एक दिल्दोज हद सापेशा है जिस दुरान शवाली कश्मीर के ओड़ी इलाके से तालुक रखने वाले साथ मजदूर जाम बाकुए हैं जब के तीन जखमी और एक लापता हुआ है जिसके तराश जारी है बताया जाता है कि रिशिकेश केदरनात कौमी शारा पर तैईस के खरीब मजदूर काम कर रहे थे कि अचानक से पस्या गिराने से ग्यारा मजदूर जिन्दा दब गए जिसमें शमाली कश्मीर के ओड़ी इलाके से तालुक रखने वाले साथ मजदूर जाम बाकुए हैं ज जी तफसिलात के लिए सीधा चलते हैं रूफ के पास सईद रूफ क्या कुछ ताज़ा तफसिलात है इस हवाले से जिस तरह से साथ मजदूर जो है ओड़ी के रहने वाले वो जाम बाकुए हैं तीन अथे औरा जिनको ओड़ी वापस लाया जा रहा है देखें गोहर गल जो वाका पेशाया है तो इस हवाले से वहाँ पे जो डेड़ बाडी रिकवर हुई है उसके बायद ही उनकी निशान दी भी की गई कि उनका तालुक जिला बारा मुला के ओड़ी लाके से हैं और जो ही यह एक हबर यहां बारा मुला के गिरिद नवा में पहुची तो काफी लोगों के यहां से सफ मादम बिच गया और लोग जो है वो जाकतार होने लगे क्योंकि लोगों का कहना है कि सब यह लोग जो है यह गरीब कुम्बे से तालुक रखते हैं और मजदूर है जो मजदूरी एक ठेकेदार के साथ मजदूरी करने वहां चले इसकी हैं कि इनको लिफ्ट किया जाए एक तो कहा जा रहा है कि जो डेड बॉड़ी से वो उनको काफी जख्चोटे है उसमाले से और दूसरा यह कि कहा जा रहा है कि वहां से लेकर ओडी तक काफी सफर है इनको काफी टाइम लग सकता है तो इसमाले से एडमिस्ट्रेशन गुवर्नर इंतिजा में को लिखा है कि इनको लिफ्ट किया जाए पहले तो इनको देली तक लाय जाएगा उसके बाइद इनको लिफ्ट किया जाएगा देली से ओडी तक तो अभी तक यही खब रहे है और यहां की बात करें ओडी की तो काफी अलाकूं से लोग ओडी की तर इस हवाले से तरह यहां आप से जाने के जिस तरह से जो तीन मजदूर हैं वो जख्रेंगें उनकी हालत किस तरह की है और जो लापता सूला साला नوجवान जो है बता जाता है कि वो लापता है तो इस हवाले से क्या है ताज़ा अपडेट? देखे गवर ये जो तीन मजदूर हैं जो जिनका तालुग भी वादशी है उनका कहने है कि वो अभी स्टेबल है अगर जो उनको चोटे आई है पर करेंगे वो स्टेबल है और एक मजदूर की अभी लाश नहीं मिली है क्योंकि कहा जा रहा है कि वो उसके भी मौत वाका होग हैं वो बरावर तलाश में लगे हुए हैं डेट बॉडिस को निकालने के हवाले से यहां से अभी अभी कि गवर्न मैं आपको खबर दे दू कि कहा जा रहा है कि गवर्नर ने सदमे के हवाले से अपसूस का इजार किया है और उन्हों लिख की बात किया कि तकरीबां यही है कि दो स्थ शार मरने वाड़े कि कम्मे को दिये जाएगाए एक्स की ब्लिख के घाए चली है बहुत बहुत शुक्रईा सदूर फारुह की आप ये थिस तरह से उट्रा खन में एक हदसा पेशा है जिसकी तराश बड़े पहमाने पर जारी है और आज जामबा कोई अफराद को आज ओड़ी अपने गर वापस लाए जा रहा है वादी के मुक्तलिफ राकों से जहां पीने के साफ पानी के हावाले से लोगों की तरफ से माकमे पी एची के खराफ शिकाएं थे मासूल हो रही है जबके कई आराकों से एतिजाजी मुझाहरे भी हो रहे हैं का मतलका मैकम आवाम तक पीने के साफ पानी की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए संजीदा है। वह सकता है वहां पर सोर्स की फ्रीजिंग होई होगे और उसमें पानी की मेकदार कम होई होगी। हम आईसे सिकीमु को देख रहे हैं तो अलड़ी हमने इस्ट्रेक्शन इस्यू किया है कि वह सोर्स को साफ करें वहां जो आइस फार्मेशन होती है उसको साफ किया जाए उसके वह से अलावा जो हमारी कोई 700 लिफ्ट स्की में बनती है यह लिफ्ट स्की में ज्यादा तर आपके पावर से चलती है जो इलेक्ट्रिक पावर होता है तो इसमें आप सबको पता है कि कंटिनुटिंटी में बिजली जो है उसमें कमी पेशी होती है रियास्त जम्हो कश्मीर में गरीब और मुस्तेक अफ्राद के बहबूत के लिए जहाँ मुक्तलिफ रियास्ते और मर्कजी सिकीमें मतारिफ की गई हैं कि गरीबी की सत्त से नीचे घुजर बसर करने वाले इन सिकीमों से इस्तिफादा खासल कर सके वही राज़ुर के दरहाल अलाके में मरकजी मामनत अवाली सिकीम प्रदान मंतरी आवास योजना के ताहद बेवाओं जिस्मानी तोर कमजूर और गरीबी की सता से नीचे गुजर बसर करने वालों को पके मकान तामीर करने के लिए एक प्लाक बीस हजार रुपए फराम किये जाते हैं ताकि उनके मुश्किलात दूर हो सके लोगों का कहना था कि बारशों के दौरान कच्छे मकानों में वो आराम से नहीं रह सकते ताम प्रदान मंतरी आवाज योजना सिकीम के थाथ उनके मुश्किलात का अजाला हुआ है बारश की वज़ा से उन्हें रहाज को कोई भी जरीया ना था और उनके मकान वो सीधा और तूटे हुए थे जिससे उनको काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था बचे ना रात को बैठ कर पड़ सकते थे तो बच्चों की तालिम जो थी वो भी जाया होती थी क्योंके सुकून से तसली से वो बच्चे नहीं बैठ सकते थे जिससे गुवर्मेंट ने इन लोगों की मदद किया और बिलखुस मैकमो पंचाइप ने उनकी मदद किया अब लोग सुकून से आराम से रह रहे हैं और जिन्गी बसर कर रहे हैं कि अब बाटमेंट का खास करके जो हमारा रूरल डुवर्मेंट डिपार्टमेंट हाउस का शुक्री आदा करना चाहता हूं कि हमारे थने मंग में उन्होंने ये पी एमेवाई का केस जो ये हमारी एक बेवा हैं यहां पे उनको दिया इनको दो इंस्टाल्मेंट मिल चुक आफिए पंचाथे बनी हैं पंचाथे पहले नहीं थी तो हमने ग्रामसवा की मीटिंग अरके उनको सेलेक्शन की है तो ग्रामसवा की मीटिंग में जो लोगों ने बता राए कि ये गरीब है उसके अबहाद हमारे पार जो फिर फंकिशनरी है बियल एवल्यू हैं अम्पी कि गिये हैं जिनके मुका कच्छे थे जिनके मुका किरें वाले थे वीज में कोई होसलस लोग भी थे जिनके होस्ते ही नहीं कुछ तिंटों में रहते थे तो बिरून मलुक से रुकुमात के आनलाइन तरसील में आसानी फराम करने के लिए जमू कश्मीर बैंक ने अपने गा कार के मकाबले में अब गाहकों की तेज और सस्ते तरीक कार से खिदमत की जा सकती है मादे के बाद अब किसी भी मलुक से बासानी रुकुमात जमू कश्मीर बैंक के खातेदारों के खातू में जम्ह हो सकते हैं जिसे बीरून मलुक काम कर रहे लोग अपने रिश्टेदार दावी किया जाते हैं ताम शमारी कश्मीर की नौलारी पटन इलाके में काइम हैलत सबसेंटर की हालत देखकर उन वादों और दाओं की बरकस नजरारा है इलाके के लोगों ने शिकायत की हैं कि मज़कूरा हैलत सबसेंटर पिछले 20 सालों से किराय के दुकान में हैं कि हैलत सबसेंटर में तिवी सहुलियात के फुकदान की वड़े से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है उन्होंने इंतिजामिये से अपील की हैं कि मज़कूरा हैलत सबसेंटर को अपग्रेड करने की साथ-साथ दूसरी जगा मुश्किल किया जाए ताकि लोगों के मुश्किलात का अजाला हो सकी कि इसको थोड़ा और डाफ्रों की महिया किया जाए क्योंकि डाफ्रों की बहुत कल दखे यहां हम स्यामो साथ जगा जाए और गौवर्नर अड्मिस्टेशन से गुदारिश करते हैं कि थोड़ा सब बिल्डिंग यहां पे हिलर कोकरना के मका में लोगों ने बीडियू सागाम के दफ्तर के बार अहतिजाश करते हुए बीडियू सागाम के खला नारबाजी की इसे मौके पर अहतिजाश में लोगों ने बीडियू सागाम पर इल्जाम आयत करते हुए कहा कि अगर्चिव बलाग डवलफ्मेंट के दफ्तर में किसी काम से आता है जिसके वज़े से उन्हें मुश्किलात का सामना करना परता है उन्होंने अब वीडियू के तबादले की मांग किया हुए कुमेटों देने के लिए तया नहीं हमारी वहाद ग्राम सबाव हुए है ग्राम सबाव में आया है वीर डवल्यो उसने कहा है कि हम एक हलके को एक एक काम उठेगा नरे गामें तो मुझे पता नहीं पर नहीं है वीडियो से आती है या मतलब कोई और है उसके पीछे तो वह आया हमारे गाओं में उसने एक एक काम एक एक हलके में उठाया हमारे गाओं में दस हलके है जब दस हलकों में दस काम उठे है तो हम बैठे है सालन हमने कहा एक हलके में एक एक काम आये गर कुछ हलके है जिनमें दस दस पंद्रा पंद्रा काम आये है वो कहां से आये है नाकश ड्रैने सिस्टम की शिकायत करते हुए पटन वारे के मकामी बाशन्दू का कहना है कि आलाके में ड्रैने सिस्टम नाकारा होने की वज़े से उन्हें चलने फिरने में दिक्कते पेश आ रही है जब के बारे के दौरान चलना फिरना और भी मुश्किल हो जाता है मकामी लोगों का कहना था कि अगर्चे इस मामले को मिंस्पल कमीटी पटन की नोटिस में भी लाय गया था ता हम कोई भी कدم नहीं उठाया गया गदर इस हवाले से मुंस्पल कमीटी पटन की हुकाम का कहना था कि फंड्स वागुजार होने के बादी मज़कूरा ड्रेन पर काम शरू किया जाएगा करां सुबहर ची वाँ अनुजा सुभी पर लान में पैसा ही नहीं कोई है उदर मुंस्पल्टी बिल्कुल खा लिए हमने एकाउंट्स देखे बिल्कुल खा लिए उदर पैसा आएगा फंड्स हमारे आ रहे हैं पहले हम प्रियाटी पे मैंने लिखके रख्या अपने पास कौन से काम हमने पहले करना है वह हमने बनाया हुआ इसका पूरा इसे के साथ ही अभी तक का अर्दू खबर नामा एक्ताम पजिर हुआ चाहता है अपने मेजवान गावर कुछे को अजाज़ा दीजिए अल्ला हाफिज